नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। मैं हूं अंकिता। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी कि PFI के खिलाफ telangana और andhrapradesh में 40 ठिकानों पर छापेमारी की है। इस दौरान NIA ने 4 लोगों को हिरासत में लिया है। छापेमारी में NIA की टीम को भारी मात्रा में कैश, डॉक्यूमेंट्स, हथियार बरामद हुए हैं। टीम को मौके से डिजिटल डिवाइस, डॉक्यूमेंट्स, 2 खंजर और 8,31,000 रुपए से अधिक का कैश सहित कुछ संदिग्ध सामान भी मिला है। मुखबिरों के माध्यम से एजेंसी को जानकारी मिली थी कि telangana और andhrapradesh में PFI के कैंप चल रहे हैं, जहां आतंकी घटनाओं की योजनाएं और धर्म के आधार पर दंगा कराने की ट्रेनिंग देने के लिए कैंप चलाए जा रहे हैं। इसके बाद telangana में 38 और andhrapradesh में 2 जगहों पर छापेमारी की कार्रवाई हुई। आपको बता दें कि 2 महीने पहले जुलाई में telangana पुलिस को जानकारी मिली कि निजामाबाद में एक ग्रुप कराटे क्लास चला रहा है, जिसका मुख्य मकसद आतंकी ट्रेनिंग देना है। 4 जुलाई को केस दर्ज किया गया। इसके बाद पुलिस ने छापेमारी शुरू की। इसमें अब्दुल कादर, शेख सहदुल्ला, मोहम्मद इमरान और मोहम्मद अब्दुल मोबीन को गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार हुआ आरोपी शेख सहदुल्ला PFI के जिला संयोजक शादुल्लाह है। आपको बता दें कि NIA की हैदराबाद शाखा ने 26 अगस्त को PFI से जुड़े एक मामले में एफआईआर दर्ज की थी। निजामाबाद के ऑटोनगर निवासी 52 वर्षीय अब्दुल खादर का नाम लिस्ट में पहले नंबर पर है। एफआईआर में जिक्र किया गया है कि उन्होंने अन्य लोगों के साथ मिलकर भारत सरकार के खिलाफ युद्ध छेड़ने की साजिश रची थी। अब्दुल खादर पर आरोप है कि उसने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के सदस्यों की भर्ती की है, साथ ही आतंकवादी घटनाओं के प्रशिक्षण देने के लिए शिविर आयोजित किए। इस दौरान उन्होंने एक गैर कानूनी सभा का गठन किया और धर्म के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा दिया। सूत्रों की माने तो पूछताछ के दौरान घर के मालिक अब्दुल खादर ने स्वीकार किया है कि PFI से जुड़े कुछ आरोपी की तरफ उसने 6 लाख रुपए की वित्तीय सहायता ली है। इसके एवज में उसने अपने घर की छत पर एक हिस्से का निर्माण किया था और इसकी अनुमति भी दी थी। NIA ने जांच को आगे बढ़ाने के लिए 26 अगस्त को मामला फिर से दर्ज किया। इसी मामले में रविवार को telangana और andhrapradesh के 40 ठिकानों पर छापेमारी हुई। सबसे ज्यादा 23 छापेमारी निजामाबाद में, जगत्याल में 7 जगह पर, हैदराबाद में 4, निर्मल में 2, आदिलाबाद और करीमनगर में एक एक जगह पर छापेमारी हुई। आपको बता दें कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी कि PFI एक इस्लामिक संगठन है। ये संगठन अपने को पिछड़ों और अल्पसंख्यकों के हक में आवाज उठाने वाला बताता है। संगठन की स्थापना 2006 में नेशनल डेवलपमेंट फ्रंट के उत्तराधिकारी के रूप में हुई थी। संगठन की जड़ें केरल के कालीकट में हैं। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.jbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।